सब्सक्राइब कीजिए student point academy channel को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello everyone, welcomes you. Today we are going to learn the lesson number 5 towards green energy. आज हम lesson number 5 towards green energy की और ये लेसन पढ़ने वाले हैं। अब तक के चार लेसन पढ़ाकर हो चुके हैं और उसके वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। ऊपर आई बटन आपको दिख रही है, आई बटन में क्लिक कीजिए, वहां पर आपको साइंस 2 की प्लेलिस्ट मिलेंगी, उस प्लेलिस्ट पे टैप कीजिए, आपको सारे वीडियो अब तक के पढ़ाए हुए सारे के सारे वीडियो मिल जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब चैनल और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे वीडियो के सारे अपडेट और नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो दोस्तों, इस लेसन में हम पढ़ने वाले हैं कि ग्रीन एनर्जी के बारे में। मतलब देखिए, हमारे पास जितने भी नेचुरल रिसोर्सेस है वो लिमिटेड है, जितने भी फ्यूल्स है वो लिमिटेड है। अब इसका मतलब अब हम ये नेचुरल रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं तो हमारी जो आने वाली पीढ़ी होंगी, हमारा जो फ्यूचर होगा वो इस नेचुरल रिसोर्स को यूज नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो है वो अवेलेबिलिटी वो लिमिटेड है। अगर ये खत्म हो जाएगी तो, इसलिए इसे बचाने के लिए हम ग्रीन एनर्जी का यूज कर रहे हैं, ग्रीन एनर्जी की ओर बढ़ रहे हैं। हमारे इन्वायरमेंट को पॉल्यूशन से फ्री करने के लिए हमें ग्रीन एनर्जी का यूज करना है। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम तीन टॉपिक कवर करने वाले हैं, that is energy and use of energy, ये पहला टॉपिक। दूसरा टॉपिक हम कवर करेंगे Generation of Electrical energy, और तीसरा टॉपिक हम कवर करने वाले हैं thermal energy based electric power station. Okay, इन तीनों टॉपिक पे हम आने वाले। तो आइए फटाफट बिना किसी देर के शुरू करते हैं। सो, दोस्तों, यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस है हमेशा की तरह। Can you recall what is energy? Energy क्या है? Energy, energy is a capacity to do work. Energy क्या है? एनर्जी कार्य करने की क्षमता है, मतलब किसी काम को करने की जो कैपेसिटी है उसे ही हम एनर्जी कहते हैं। देखिए, हमारे पास जितनी एनर्जी होंगी उतना ही हम काम कर पाएंगे, जितने पैसे होंगे उतनी ही चीजें खरीद पाएंगे। समझ में आ रहा है? तो जितनी अवेलेबल है उतनी ही खर्च होगी। तो एनर्जी मतलब क्या है? काम करने की ताकत, कैपेसिटी, क्षमता को ही एनर्जी कहते हैं। What are the different type of energy and what are the different form of energy, different type और डिफरेंट फॉर्म, ये सारे नीचे हमने दिए हुए जो हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड पे पढ़े, that is mechanical energy, chemical energy, sound energy, light energy, electrical energy, nuclear energy और भी बहुत सारे हैं। ये सभी के सभी एनर्जी के टाइप्स और फॉर्म्स है। Okay, let's discuss. Make a list of the work that we do in our day to day life using energy. Which form of energy do we use to this work? आपको क्या करना है, आपको एक चार्ट बनाना है जिसमें आपको सुबह से लेकर शाम तक के किए हुए काम करने का, काम के बारे में लिखना है और आप वहां पे किस तरह की एनर्जी का यूज करते हो वो आपको बताना है। Discuss with your friend. अब आइए हमारे टॉपिक पे और बढ़ते हैं, that is energy and use of energy. Energy क्या है और एनर्जी के यूजेस क्या है। सो इन मॉडर्न सिविलाइजेशन, मतलब आज के जमाने में energy has become a primary need along with food, cloth and shelter. जिस तरह से कपड़ा, रोटी और मकान, रोटी, कपड़ा और मकान, फूड, क्लॉथ और शेल्टर, ये हमारे लिए प्राइमरी नीड है, हमारी जरूरत है, रोज की जरूरत है, इसके बिना हम नहीं जी सकते, नहीं रह सकते, कंफर्टेबल फील नहीं कर सकते। उसी तरह ये तीन चीजें जितनी ज्यादा जरूरी है प्राइमरी नीड में एक और चीज का नाम याद यहाँ पे ऐड हो गया, दैट इज एनर्जी। तो एनर्जी भी हमारी प्राइमरी नीड बन गई है। So we need energy in different form for diverse type of work. अलग अलग डाइवर्स टाइप ऑफ वर्क मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वर्क करने के लिए, अलग अलग तरह के काम करने के लिए हमें अलग अलग तरह से एनर्जी को यूज करना पड़ता है। हमें सॉन्ग सुनना है तो साउंड एनर्जी का हम यूज करते हैं, अगर हमें लाइट जलाना हो तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है, लाइट एनर्जी का हम यूज करते हैं। तो बहुत सारे फॉर्म है, फैन, फैन चलाना हो, गर्मी लग रही तो फैन इलेक्ट्रिकल एनर्जी से मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। Okay, the energy that we need may be in the form of mechanical energy, chemical energy, sound energy, light energy और हीट एनर्जी। तो जिस एनर्जी का हम यूज करते हैं उसके अलग-अलग रूप हो सकते हैं। वो मैकेनिकल एनर्जी हो सकती है, वो केमिकल एनर्जी हो सकती है, वो साउंड एनर्जी हो सकती है, वो लाइट एनर्जी हो सकती है, वो हीट एनर्जी भी हो सकती है। How do we get these different form of energy? अब ये अलग-अलग फॉर्म ऑफ एनर्जी, अलग-अलग तरह के जो एनर्जी के प्रकार है, ये हमें कैसे मिलेंगे, वो हमें समझना बहुत जरूरी है। वन मिनट दोस्तों, अब ये हमें समझना बहुत जरूरी है कि किस तरह से एनर्जी के रूप हमें मिल सकते हैं। Okay, so make a table. इसके लिए अब हम क्या करेंगे, make a table based on the form of energy corresponding devices. इसके लिए हमें अलग-अलग डिवाइसेस बनाने होंगे जो हमारे, मतलब उसकी लिस्ट बनानी होगी जो हमारे घर में यूज होते हैं। जैसे फैन है, ओके, तो फैन मैकेनिकल एनर्जी से चलता है, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है मैकेनिकल एनर्जी में। ऐसे बहुत सारे टाइप है, लाइट है, फैन है, बल्ब है, टीवी है, साउंड सिस्टम है, सबके लिए अलग-अलग मतलब फॉर्म एनर्जी के यूज होते हैं। So we know that energy can be converted from one form to another. तो अब इतने सारे कामों के लिए हम एनर्जी का यूज कैसे करेंगे? तो हमें पता है कि एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। हमने नाइन्थ में एनर्जी के बारे में पढ़ा था, energy <clears throat> neither be created nor be destroyed, it can be transfer from one form to another. Okay, ये सेंटेंस आपको याद होगा। एनर्जी ना तो बनाई जा सकती है ना ही नष्ट की जा सकती है। एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में, मतलब एक रूप से दूसरे रूप में बस बदला जाता है। जैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी लाइट एनर्जी में बदल जाती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी साउंड एनर्जी में बदल जाती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में बदल जाती है, मैकेनिकल एनर्जी से वापस इलेक्ट्रिकल एनर्जी आ जाती है। ओके, साउंड एनर्जी से वापस इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन सकती है, लाइट एनर्जी से वापस इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन सकती है। तो ये बस कन्वर्ट होता है। उसका एक चार्ट ध्यान में रखिए, एक डायग्राम ध्यान में लाइए, आपने जो नाइन्थ में देख, पढ़ी थी। Different source of energy are use to different form of energy necessary for us. मतलब अलग-अलग तरह के सोर्सेस या अलग-अलग तरह के काम करने के लिए हमें अलग-अलग तरह से एनर्जी के रूप का यूज करना पड़ता है। In previous standard we have learn about energy, source of energy and various concept related to them. हमने पिछले साल में, मतलब पिछली क्लास में हमने <clears throat> एनर्जी के बारे में पढ़ा था, उसके सोर्सेस के बारे में पढ़ा था और उसके अलग-अलग कंसेप्ट के बारे में पढ़ा था। अगर वो कंसेप्ट, वो सोर्सेस, वो सारी बातें अगर ध्यान में नहीं आ रही तो एक बार फिर से जाइए, नाइन्थ की बुक निकालिए, उसमें से चैप्टर ढूंढिए और इसको एक ऊपर ही रिकॉल कीजिए क्योंकि वो बहुत जरूरी है आपके लिए। Here we will learn about various source that are now use for generation of electrical energy. और यहां पर हम क्या पढ़ने वाले, अलग-अलग तरह के सोर्स, अलग-अलग तरह के रूप, अलग-अलग तरह के सोर्सेस उस चीज के लिए कि मतलब एनर्जी को हम जनरेट कैसे करें, कि एनर्जी हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, अब इलेक्ट्रिसिटी या एनर्जी की हम बात करें तो एनर्जी हमारे पास लिमिटेड है, अब इसे बढ़ाना है। ओके, हमारी लाइफ को और इजी करने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की बहुत जरूरत है। तो ये एनर्जी, ये इलेक्ट्रिसिटी, ये सब हमारे पास कहां से आएगी, कैसे हम इसे जनरेट करने वाले हैं, उसके बारे में हम इस लेसन में पढ़ने वाले हैं। So the method that we use for this, the scientific principle that are use here. और इसके लिए जो मेथड यूज करते हैं वो एक साइंटिफिक प्रिंसिपल के ही तौर पर यूज होता है। At the advantages and disadvantages of this method and also what is mean by green energy. अब ये जो मेथड का हम यूज कर रहे हैं, इस मेथड के एडवांटेजेस भी है और डिसएडवांटेजेस भी है। और हम यहां पर एक और बात करने वाले हैं ग्रीन एनर्जी के बारे में। ग्रीन एनर्जी क्या है, what is mean by green energy. Green energy मतलब कि अ, ऐसी एनर्जी का यूज इस तरह से करना कि जिसके कारण हमारे एनवायरनमेंट को बिल्कुल भी नुकसान ना हो। So first, where do we where do we use electrical energy in our day to day life. हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज हमारे डे टू डे लाइफ में कहाँ कहाँ करते हैं? बहुत जगह करते हैं। टीवी चलाते हैं, फैन चलाते हैं, लाइट जलाते हैं, ओके, साउंड सिस्टम चलाते हैं, बहुत सारी जगह है। Okay, how electrical energy is produce, electrical energy produce कैसे होती है, ये सबसे बड़ी बात है। और इसी बारे में ये लेसन है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी कैसे प्रोड्यूस की जाएगी, कितने तरह से प्रोड्यूस की जाएगी। तो हमने माइकल फैराडे वाला एक प्रिंसिपल देखा था, याद है पिछले मतलब साइंस वन में माइकल फैराडे वाला चैप्टर देखा था, जिसमें हमने देखा था कि मैग्नेट और electric, electric current carrying conductor और मैग्नेट, इन दोनों की मदद से कैसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। ओके, वही प्रिंसिपल, वही बेस, वही मोटर, वही जनरेटर, वही यहां पर यूज होने वाला है और उसकी मदद से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होने वाली है। तो आइए देखते हैं कैसे। So most of electric power plant are based on the principle of electromagnetic induction invented by Michael Faraday. तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हमने देखा था, किसका, माइकल फैराडे का, उसी बेस पर सारे के सारे प्रिंसिपल काम करते। कैसे काम करते थे, मान लीजिए ये एक सर्किट डायग्राम है, ओके, या फिर ये एक, अ, ये कॉइल है। ओके, इसका एक एंड, इसका एक एंड बैटरी के पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है। ओके, अब यहाँ पर अगर हम मैग्नेट लेके आते हैं, ओके, जिसका एक पोल साउथ है और एक पोल नॉर्थ है। अब यहाँ पर क्या होगा, अगर हम, और इससे कनेक्टेड होगा भाई गैल्वेनोमीटर। क्या कनेक्टेड होगा भाई, इससे कनेक्टेड होगा गैल्वेनोमीटर। ओके, अब जब ये मैग्नेट को, अभी यहाँ पर जो है, अ, ये सर्किट कंप्लीट है। अभी इसमें क्या करेंगे हम, मैग्नेट को मूव करेंगे, मैग्नेट को इधर उधर करेंगे तो ये जो डिफ्लेक्शन है, सुई जो है वो डिफ्लेक्ट होती है, इसकी नीडल गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्ट होता है। अब इसे स्थिर रख दो और इस कंडक्टर को आप घुमाओ, ओके, मैग्नेट के आसपास, तो भी ये जो है, अ, अपना डिफ्लेक्शन शो करेगा गैल्वेनोमीटर। इसका मतलब कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हम इसे कहते हैं, जिसके अंदर इंड्यूस्ड करंट बनता है। और इसी के according, according to this principle, whenever magnetic field around a conductor change, a potential difference is generated across the conductor. जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड बदलती है, इनके बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस बनता है। The field around conductor can be change into two ways. Field around the conductor, conductor के अंदर जो फील्ड है मैग्नेटिक फील्ड, वो दो तरह से बदलती है। If conductor is stationary and magnet is rotating, magnet को घुमाओ, कंडक्टर को वैसे ही रखो, तो भी, अ, यहाँ पर क्या होगा कि मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर चेंज होने वाली है। The field around the conductor change और if magnetic, uh, magnet is stationary, magnet को स्टेशनरी रखो और इस सर्किट को ही घुमाओ तो भी उस पर डिफ्लेक्शन शो होगा, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस बनेगा। But the conductor is moving, then also field around the conductor will change. Thus in both the case a potential difference is created across the conductor. दोनों केस में क्या होगा कि कंडक्टर के बीच में, कंडक्टर के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, क्रिएट होगा। The electrical power generating machine based on this principle is called electric generator. और इलेक्ट्रिक पावर जनरेटर मशीन जो है ये इसी प्रिंसिपल पर, इसी सिद्धांत पर काम करती है, जिसे हम कहते हैं electric generator. Okay, electric generator आपने देखा होगा, वो जनरेटर जिससे इलेक्ट्रिसिटी, शादी ब्याह या किसी कार्यक्रम में भाई अगर इलेक्ट्रिसिटी गायब हो जाती है तो जनरेटर चला जाता है, जिससे वापस इलेक्ट्रिसिटी आ जाती है। वही जनरेटर कैसे बनता है और कैसे वर्क करता है ये पूरी हम देखेंगे, और इलेक्ट्रिसिटी बड़े पैमाने पर फैक्ट्रियों में कैसे तैयार की जाती है, ओके, वो हम देखने वाले। So such large generator are use in a commercial power generation plant. Turbine is used to rotate the magnet and generator. देखिए, such a large generator are used commercial power generation plant. जो कमर्शियल पावर जनरेशन प्लांट होते हैं जहां पर बड़ी मात्रा में बिजली तैयार की जाती है, वहां पर बड़े-बड़े जनरेटर का यूज करते हैं। Turbine is used to rotate the magnet in generator. Okay, turbine is used to rotate the magnet in generator. तो जनरेटर में को रोटेट करने के लिए टरबाइन का यूज किया जाता है। A turbine has a blade, turbine में एक तरह की ब्लेड होती है। Okay, when a flow of liquid और gas is a direct on blade of turbine, it rotate because of kinetic energy of flow. The turbine is connected to electric generator, thus the magnet and electric generator <clears throat> start rotating and electric energy is produced. ये कैसे होता है देखिए, यहाँ पर एक डायग्राम है। ये डायग्राम मैं आपको बता दूं तो सबसे पहले देखिए क्या होता है कि ये है, ये है जनरेटर, ये है जनरेटर और इस जनरेटर के अंदर का हिस्सा हमें घुमाना है बस। अब इसे घुमाना कैसे है, तो इसे एक एक्सल लगा होता है लंबा सा और वहां पर एक टरबाइन फिट कर दी जाती है। इस टरबाइन को या तो फ्लो ऑफ वाटर से, फ्लो ऑफ लिक्विड से या फ्लो ऑफ गैस से घुमाया जाता है। इसके ऊपर अगर जोर से पानी छोड़ेंगे तो ये घूमना शुरू हो जाएगी। इसके ऊपर अगर हम स्पीड में अगर वाटर वेपर मतलब गैस डालेंगे तो ये जोर से घूमना शुरू हो जाएगी। तो कुछ भी करना है किसी भी मदद से बस इस टरबाइन को घुमाना है। ये टरबाइन घूम गई तो ये एक्सल घूमेगा और ये एक्सल घूम गई तो ये जनरेटर घूमेगा और ये जनरेटर घूम गया तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो गई। बस इतना ही काम है, यही मेन मैकेनिज्म है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना, बाकी दूसरा कोई स्पेशल मैकेनिज्म नहीं है। जितने भी प्लांट है इसी प्रिंसिपल पर वर्क करते हैं। <clears throat> So this method of electric energy generation can be represent as follows. तो यहां पर देखिए कुछ एग्जांपल या फिर या जैसे ये, ये है भाई मैग्नेटिक फील्ड और ये कंडक्टर, इसमें इंड्यूस्ड करंट फ्लो बन रहा है, ये डायग्राम बता रही। यहां पर देखिए ये टरबाइन है, टरबाइन में इस तरह से ब्लेड होती है। इस ब्लेड के ऊपर अगर जोर से पानी पड़ता है तो वाटर की काइनेटिक एनर्जी, वाटर में काइनेटिक एनर्जी होती है, ओके, यहाँ पे उसमें गति छूट जाए क्योंकि पानी बह रहा है तो उसमें काइनेटिक है, उसमें गति है। वो गति से क्या करता है, इसके ऊपर ब्लेड के ऊपर पानी को जोर से मारता है तो ये ब्लेड जो है वो ब्लेड घूमना शुरू हो जाती है। ओके, जोर जोर से ये ब्लेड जो है ये घूमना शुरू हो जाती है और ये जब ब्लेड घूमती है तो ये एक्सल, एक्सल भी घूमता है, ये शाफ्ट जो है एक्सल ये घूमता है और ये घुमा तो रोटेटिंग इलेक्ट्रिक मैग्नेट, मतलब अंदर का जो ये एक्सल के कारण ये मैग्नेट इसमें घूमता है। ओके, ये मैग्नेट फील्ड में घूमता है और मैग्नेट घुमा तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। This method of electric energy generation can be represented as below. Thus, to generate electricity based on the principle of electromagnetic induction, we need generator. देखिए, अगर हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन बनाना है, ओके, या उस प्रिंसिपल पर हमें काम करना है तो हमें जनरेटर की जरूरत पड़ती है। To rotate the generator we need turbine and to drive the turbine. अब रोटेट मतलब जनरेटर को रोटेट करने के लिए हमें टरबाइन की जरूरत होती है। And to drive the turbine we need an energy source. और टरबाइन को घुमाने के लिए देखिए, जनरेटर को घुमाने के लिए टरबाइन को घुमाना पड़ेगा और टरबाइन को घुमाने के लिए हमें एनर्जी सोर्स की जरूरत पड़ेगी। Okay, based on which type of energy source is used to rotate the turbine, there are different type of power generation station.
अब यहाँ पर हमारे दुनिया में बहुत सारे तरह के तरह के पावर Generation स्टेशन है और ये सब एक ही प्रिंसिपल पर काम करते हैं। The design of turbine use in a different type of power station is also different. तो जो अलग-अलग तरह के जो पावर स्टेशन होते हैं वहां पे जो टरबाइन की डिजाइन की होती है वो भी अलग-अलग तरह से की हुई होती है। समझ में आ रहा है? जैसी जिसकी रिक्वायरमेंट वैसा उसका design. So proper energy source to run turbine. Main क्या है कि भाई किसी भी तरह से आप टरबाइन घुमाइए, टरबाइन घूम, इससे ये प्रॉपर एनर्जी सोर्स आपने टरबाइन को घुमाने के लिए लाया, इससे मदद से आपने टरबाइन घुमाया, टरबाइन के घूमने से जनरेटर रोटेट हुआ, ओके, जनरेटर, जनरेटर के अंदर जो मैग्नेट है, मैग्नेट जो है वो रोटेट हुआ और मैग्नेटिक फील्ड से इलेक्ट्रिकल फील्ड बन गई, ओके, मतलब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो गई और वो हमारे कमर्शियल यूज में घर तक आ गई। समझ में आ रहा है? बस यही है, बाकी कुछ नहीं है। मेन फ्लो चार्ट है, इसे याद रखिए। उसके बाद जो, अ, डायग्राम जो हमने पहले दिखाई थी, इसके उस, उस डायग्राम के बेस पर मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। तो देखिए, thermal energy based electric power station, thermal energy based electric power station ये कैसे काम करता है पढ़ेंगे बाद में, समझेंगे पहले, तो उसके लिए हम चलेंगे डायग्राम पर। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये है डायग्राम, ये है thermal, <clears throat> thermal energy based electric power station इसे कहते हैं, और ये है उसका मेन डायग्राम कि ये कैसे काम करता है। तो आइए समझते हैं इसे। देखिए यहां पर जो ये है, ये फायर, ये आग है जल रही है, ये कैसे जल रही है? यहां पर कोयला जलाया जा रहा है, कोल जलाया जा रहा है। अब ये कोल जलाया जा रहा है, अब यहां पर क्या है, ये बहुत बड़ा वाटर बॉयलर है, बहुत बड़ा वाटर बॉयलर है। ऐसा समझिए कि ये एक तरह का बहुत बड़ा कुकर है, जो प्रेशर कुकर होता है ना घर में, वो है। उसमें भी एक नोजल होता है जहां से हवा सीटी, विशल कुकर सीटी मारता है और जोर से गैस बहुत स्पीडली बाहर आती है। बस वही मैकेनिज्म है यहाँ पर। तो यहाँ पर पानी को बहुत ज्यादा मात्रा में गर्म किया जाता है, उसके बाद इसकी बहुत सारी स्टीम बनती है। ये स्टीम, इतनी सारी स्टीम इस छोटे से पाइप से हाई प्रेशर से निकलती है और ये हाई प्रेशर वाली स्टीम इस टरबाइन के ब्लेड पर गिरती है और इसके हाई प्रेशर के कारण ये टरबाइन रोटेट होना शुरू हो जाती है। ओके, ये टरबाइन रोटेट होना शुरू हो जाती है और इसके रोटेट होने से ये एक्सल, ये स्टाफ घूमने लगता है और ये घूम गया तो अंदर का मैग्नेट घूमता है और अंदर का मैग्नेट अगर घूम गया तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी वहां प्रोड्यूस हो जाती है और ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी इसके थ्रू हमारे घरों तक आती है। ओके, तो ये है, बस यही है, बाकी दूसरा और ज्यादा कुछ नहीं। इसमें एक और चीज जो है बहुत अच्छी बात है कि यहां पर स्टीम का यूज हो रहा है। तो जब स्टीम का यूज होता है तो ध्यान में रखिए, स्टीम का जब यूज होता है तो स्टीम जब इसके ऊपर पड़ेगी, बाद में स्टीम ठंडी हो जाएगी, बाद में ये स्टीम या पानी इस पाइप से कलेक्ट किया जाएगा और इस पा-, <laughs> इस पाइप में एक कूलिंग टावर कनेक्टेड होता है जो यहां पर नहीं दिखाया गया है। वो कूलिंग टावर के मदद से ये पूरा जो, वेपर होता है वो वापस ठंडी हो जाती है, वापस वो कंडेंस होकर वाटर में बदल जाती है और ये फिर से जाकर बॉयलर में चली जाती है। मतलब एक ही पानी को बार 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 यूज किया जाता है। देखिए कितना बड़ा और कितना बढ़िया ये कंसेप्ट है। ओके, बस इसी कंसेप्ट पर ये सब कनेक्टेड है। आइए अब इसे पढ़ लेते हैं। इन दिस टर्बाइन, इन दिस देखिए मतलब thermal energy based electric power station की बात हो रही है। इन दिस मतलब इसमें turbine is rotate using steam, steam की मदद से टर्बाइन घुमाई जाती है। Water is heated in a boiler, boiler में पानी गर्म किया जाता है। Using thermal energy release due to burning of coal, coal की मदद से थर्मल एनर्जी निकाली जाती है। ओके, इसलिए इसे थर्मल एनर्जी बेस्ड, कोल को जलाने से थर्मल एनर्जी निकलती है, थर्मल एनर्जी से पानी गर्म होता है, इसलिए देखिए यहां पर थर्मल एनर्जी बेस्ड इसे कहा गया है। Steam of very high temperature and pressure is generated. अब वहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में, बहुत हाई टेम्परेचर में और प्रेशर में स्टीम जनरेट होती है। The energy is in the steam drive the turbine. अब उस स्टीम में काइनेटिक एनर्जी होती है और ये काइनेटिक एनर्जी टर्बाइन को घुमाती है। Thus generator connected to turbine rotate and electrical energy is produced. और उसमें जो जनरेटर कनेक्टेड होता है वो घूमने लगता है और वो घूम गया तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो गई। ये इस तरह के मैकेनिज्म बच्चे भी करते हैं। वो छोटी सी मोटर लेके आ जाओ, ओके, डीसी मोटर जो होती है उसको आप घुमा तो उससे भी आप जो सीरीज के छोटे छोटे बल्ब है वो शुरू कर सकते हैं। The steam is convert back into water and water is recirculated the boiler. This is shown in a figure. Okay, ये सब इस डायग्राम में बताया हुआ। इस डायग्राम को हमने पिक्चरिकल डायग्राम में आपको बताया। क्या है भाई, पहले फ्यूल जो कोल है उसे जलाया जाएगा, फिर boiler of conversion of water to steam, okay, मतलब पानी जो है स्टीम में बदल जाएगा, फिर ये स्टीम टर्बाइन को रोटेट करेगी, फिर ये टर्बाइन से जनरेटर घूमेगा और इस जनरेटर से के घूमने से इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनेगी। अब यहां पर जो स्टीम जो टर्बाइन घुमा रही है, जो स्टीम टर्बाइन घुमा रही है वो स्टीम वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा और ये वाटर वापस ठंडा होके कंडेंस होके फिर से बॉयलर में चला जाएगा। ओके, तो यही है। आइए अब नेक्स्ट पेज पर बढ़ते हैं। Since thermal energy is use here to generate electrical energy. अब यहां पर क्या हो रहा है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को को <clears throat> जनरेट करने के लिए थर्मल एनर्जी का यूज किया जाता है। Such power plant are called thermal power plant, क्योंकि यहां पर कोल का यूज किया जाता है तो ऐसे पावर प्लांट को थर्मल पावर प्लांट कहते हैं। In thermal power plant the chemical energy in a coal in the coal is converted into electrical energy through several step which are shown in figure. अब इसमें क्या होता है, <clears throat> in thermal power plant chemical energy in a coal is converted into electrical energy. Chemical energy से इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनाई जाती है, इसकी अलग अलग स्टेप है। जैसे केमिकल एनर्जी हो गई, केमिकल एनर्जी कोल में थी, ओके, उससे कोल को जलाया गया तो वो थर्मल एनर्जी बन गई। अब थर्मल एनर्जी के कारण पानी गर्म हुआ, अब पानी गर्म हुआ तो वो भाप बन गया, उस भाप में आ गई, स्टीम में आ गई काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी ने टरबाइन को रोटेट किया और उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो गई। So energy transform in a thermal power plant. देखिए इस तरह से एनर्जी ट्रांसफॉर्म हो रही है। ये केमिकल एनर्जी कोल में थी, फिर वो हो गई थर्मल एनर्जी में बदल गई, फिर थर्मल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में बदल गई, फिर काइनेटिक एनर्जी ने उसे टरबाइन को रोटेट किया तो टरबाइन की काइनेटिक एनर्जी बन गई और टरबाइन की काइनेटिक एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन गई। देखिए मतलब 1 2 3 4 5, ये 5 स्टेप से 5 तरह के एनर्जी के प्रकार यहाँ पर बदलते गए। Let's think why the energy in is the coal is called chemical energy. Coal को केमिकल एनर्जी क्यों कहते हैं? तो देखिए स्टूडेंट्स, कोल किससे बनता है सबसे पहले बात देखेंगे। मान लीजिए ये एक पेड़ है, okay, this is a tree. अब ये ट्री क्या करेगा, सूरज से, सूरज से लाइट लेगा और फोटोसिंथेसिस की मदद से अपना खाना बनाएगा। और जब ये प्लांट मर जाएगा, ओके, मर जाएगा तो मरने के बाद क्या होता है, इससे, इसने सन से जो एनर्जी लिया वो इसके अंदर ट्रैप्ड हो गई, फंसी रह गई। अब ये मर गया तब भी उसके अंदर एनर्जी फंसी रही। मरने के बाद ये मिट्टी के अंदर दफन हो गया, ओके, कुछ भूचाल आया, भूकंप आया, जो भी आया, जो प्लांट है इसके अंदर दब गया, ओके, इसके अंदर दब गया। कुछ सालों बाद, कई हजारों सालों के बाद इसके ऊपर बहुत सारा ट्रेमेंडस प्रेशर पड़ता जाता है, पड़ता जाता है, पड़ता जाता है, और ये जो प्लांट की टूटी फूटी लकड़ियां ये कोयले में बदल जाती है और वो सन से ली हुई एनर्जी उसके अंदर फंसी रहती है, ओके, और उस एनर्जी का हम यूज करते हैं उसे जलाने के लिए, इसलिए इसे केमिकल एनर्जी कहते हैं। Why steam is used to rotate turbine? Steam का यूज क्यों किया जाता है टरबाइन को रोटेट करने के लिए? क्यों? क्योंकि देखिए स्टीम जो है पानी से बनती है, पानी को वापस ठंडा करके, सॉरी स्टीम को वापस ठंडा करके फिर से पानी बनाया जाता है। तो यहाँ पर वाटर का रिसाइकल, रीयूज हो रहा है बार बार। तो यहाँ पर कैसा है कि पानी हमें बार बार यहाँ पर यूज नहीं करना है, वही वाटर बार बार हमें यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक बहुत अच्छी रीयूज की प्रोसेस हो रही है। तो ये स्कीमेटिक, अ, थर्मल पावर प्लांट होता है, ओके, ये एक्चुअल इस तरह से वर्क करता है, इस तरह से ये काम करता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो तरह के आप टावर देख रहे हैं, एक है कूलिंग टावर और दूसरा है स्टाक। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कोल को जलाया जाता है, यहाँ पर कोल को जलाया जाता है और कोल के जलने से इसका जो पूरा धुआं है, ओके, वैसे ये है बॉयलर, ओके, यह बॉयलर है, तो यहाँ पे कोल को जलाएंगे, ओके, यहाँ कोल को जलाएंगे, इससे पानी गर्म होगा और पाइप की मदद से ये काला धुआं, ओके, जो कोयले से निकलने वाला धुआं, ये ऊपर चला जाएगा, ओके। अब इसके बाद यहां पर <clears throat> यहां से देखिए ये ये पाइपलाइन कनेक्टेड है, ओके, यहाँ से जो टर, ये जो है स्टीम यहाँ पर जाएगी और यहाँ पर रोटेट टरबाइन, इस टरबाइन को रोटेट करेगी, रोटेट करने से जनरेटर रोटेट होगा और इससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। अब क्या होगा कि यहाँ इस पाइपलाइन के थ्रू ये वाटर यहाँ पे उतरेगा, ओके, और ये जाएगा कूलिंग टावर में, और कूलिंग टावर में यहाँ पर पानी को मतलब स्टीम को ठंडा किया जाएगा और वो कंडेंस हो जाएगी, वाटर में बदल जाएगी, और ये वाटर फिर से यहाँ पर पंप के थ्रू बॉयलर में चला जाएगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो वाटर वेपर, अब देखिए पूरी की पूरी वेपर को, वेपर बहुत सारे, बहुत अमाउंट में, बहुत बड़ी मात्रा में वेपर निकलती है, तो उसे हम पूरा का पूरा कूल नहीं कर सकते, इसलिए बहुत सारी वेपर बाहर चली जाती है। तो इतने बड़े बड़े जो कूलिंग टावर दिखते हैं उसमें से ये व्हाइट कलर का जो आप स्मोक देखते हैं तो वो कोई पोल्यूशन नहीं है, वो वाटर की वेपर होती है। If you see a thermal power station, you will observe two type of tower there. What are they? Okay, इसके बारे में हमने बात की। If you observe schematic thermal power station, you will get answer this question. एक है जो कोल से निकला हुआ काला धुआँ बाहर निकालता है और एक वाटर वेपर को निकालता। Compare the schematic of thermal power station, the block diagram above, you will understand how the boiler turbine generate and condenser and condenser are arranged in the power station. Okay, इस फिगर से हम समझ सकते हैं कि किस तरह से वहां पर पावर स्टेशन में का अरेंजमेंट किया गया, टरबाइन कैसे घूमती है और कंडेंसर वाटर में कैसे लगे होते हैं कि वो पानी को ठंडा करे। आफ्टर कंबक्शन ऑफ फ्यूल, फ्यूल कोयले के जलने के बाद, in the boiler emitted gas and release to atmosphere through very high tower. Once the turbine is rotate using a steam at high temperature and high pressure, steam temperature and pressure decrease. This steam is converted back into water by taking out heat from it, that is by cooling it. देखिए क्या होता है कि <clears throat> देखिए इसी के बारे में हम बार-बार बात कर रहे हैं, वो बातें मैंने आपको समझा दी है कि सबसे पहले कोल को बर्न किया जाता है, कोल जलने के बाद वाटर गर्म होता है और उसके बाद वहां से स्टीम निकलती है और वो स्टीम में हाई प्रेशर होता है और वो स्टीम रोटेट करती टरबाइन को और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है जनरेटर के घूमने से। उसके बाद वो जो स्टीम है वो वापस कंडेंस होती है और फिर से पंप के थ्रू बॉयलर में चली जाती है। This is done in the condenser using water in a cooling tower. ये इसके कारण होता है क्योंकि कूलिंग टावर में कंडेंसर लगे, लगे होते हैं जो पानी को ठंड, जो वाटर वेपर को कूल करते हैं। The water is cooling tower is circulated through the condenser. Heat energy in the steam given out by water steam condense back to water. The heat absorbed by water Is then release atmosphere through the vapour and heated air through cooling tower. Although thermal power generation is a major way of electricity generation today, it is suffer from certain problem. तो ये जो थर्मल पावर इलेक्ट्रिक जनरेटर है ये बहुत ज्यादा यूज में है, पर इसके भी कुछ नुकसान है और इसके कारण भी बहुत सारे, अ, कुछ प्रॉब्लम्स हमारे एनवायरनमेंट में आ रहे हैं। आइए देखते हैं किस तरह के प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। तो आइए देखते हैं इसकी प्रॉब्लम्स के बारे में पढ़ेंगे। <clears throat> Problem first, air pollution due to burning of coal. कोयला जलाया जाता है तो उसके जलने से एयर पॉल्यूशन होगा। Burning of coal result in emission of gas like carbon dioxide, sulphur oxide, nitrogen oxide which are harmful to health. इतनी सारी तरह की गैसेस निकलती है जो हमारे हेल्थ के लिए हार्मफुल है। Okay, second, along with the emission of gases due to burning of coal, soot particle are also released into the environment. जैसे ही को-, कोयले का धुआं जब निकलता है, ओके, जो जलती है, तो जब कोयला जलता है तो उसके साथ जो ये harmful gases carbon dioxide, sulphur oxide, nitrogen oxide gas जब वहां से बाहर निकलती है, इसके साथ साथ धुएं के सूट पार्टिकल भी निकलते हैं। ये सूट पार्टिकल हैवी होते हैं, जब हम सांस लेते हैं उसके साथ अगर ये हमारे बॉडी में चले जाए तो वो हमारे लंग्स में जाकर बैठ जाते हैं। जैसे किसी स्मोकर के लंग्स में टार बनता है वैसे ही ये होता है सूट पार्टिकल, ये भी टार बन के बैठ जाता है। This may causes the serious health problem related to respiratory system. ये हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम से एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। The reserve of fuel use in this method, इस मेथड में हमारे पास जो रिजर्व फ्यूल, फ्यूल होता है वो हम इसका यूज करते हैं, जो कि फ्यूल हमारे लिए लिमिटेड है। Therefore in future there will be limitations on availability of coal, और इसलिए आगे जाके फ्यूचर में क्या होगा कि हमें कोल अच्छे से नहीं मिल पाएगा। उसके बाद डू यू नो, ये बॉक्स को देख लेते हैं। Do you know the major thermal power plant in India and their capacity. हमारे इंडिया में मेजर थर्मल पावर प्लांट कहाँ है और उनकी कैपेसिटी कितनी है। विंध्यानगर जो मध्य प्रदेश में है और इसकी कैपेसिटी 4760 मेगावाट की है। मुंद्रा जो गुजरात में है जिसकी कैपेसिटी 4620 मेगावाट है। ठीक है, फिर से मुंद्रा जो गुजरात में ही है जिसकी 4000 मेगावाट की कैपेसिटी है। ओके, तमनार जो छत्तीसगढ़ में है इसकी कैपेसिटी है 3400 और चंद्रपुर जो महाराष्ट्र में है और इसकी कैपेसिटी है 3340 मेगावाट की। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का वीडियो। इस वीडियो में हमने ये तीन टॉपिक कवर किए हैं। तो स्टूडेंट्स कैसा लगा यह वीडियो आपको? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और सच में अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के वीडियोस आपके और आपके फ्रेंड्स की हेल्प कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो की लिंक व्हाट्सएप में कॉपी करके अपने फ्रेंड्स तक सेंड कीजिए, उन्हें भी अच्छा लगेगा और वो आपको थैंक्स जरूर कहेंगे। ओके, तो इससे आपको भी एक थैंक्स मिल जाएगा, आपकी वजह से किसी की मदद हो जाएगी और मेरा भी मैसेज लोगों तक पहुंच जाएगा। तो अगर सच में ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए student point academy. और स्टूडेंट्स, इससे रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम या कोई कंफ्यूजन या फिर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स नीचे दिया हुआ है, उसमें हमें जरूर बताइए वीडियो कैसा लगा है, कमेंट भी कीजिए और साथ में कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं। ओके, और साथ में, अ, शेयर कर सकते हैं अपना कॉन्टेक्ट नंबर, हम पर्सनली आपको कॉल करके आपके कंफ्यूजन को दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो स्टूडेंट्स, मिल-, अ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye.